गर्मियों में बे तहाशा बढ़ते तापमान की वज़ा से सिर्दर्द, पेटदर्द, चिर्चड़ापन और कई सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लगती है तो इस गर्मी के मोसम में अपने आपको हाइड्रेटीड और हेल्दी रखना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप गर्मी में खुद को कूल-कूल और हेल्दी रखना चाहते हैं तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी देशी समढ़ ड्रिंग जिसे पीने के बाद आप गर्मी से राहत पा सकते हैं और खुद को रिलाक्स कर सकते हैं आप इस देशी ड्रिंग को बड़ी असानी से अपने गर पे बना सकते हैं तो इस देशी ड्रिंग को बनाने के लिए चलिए मेरे साथ किचन में जलजीरा बनाने के लिए एक बड़े निम्बू का रस निकाल लिया है तीन से चार काली मिर्ज ग्राइंड करके रखी है जीरे को ड्राइ रोस्ट करके दरदरा कूट लिया है आदा चमच सफेद नमक लिया हुआ है इसे आप स्वाद अनुसार डालेंगे दो चमच चीनी एक चुथाई चमच काला नमक और लगबग 10 से 15 पुदीने के पत्ते जलजीरा पानी बनाने के लिए अब हम एक मिक्सर जार लेंगे अब हम इसमें फ्रेश पुदीने के पत्ते डालेंगे काली मिर्च बूने जीरे का पाउडर डालेंगे नीम्भू का रस सफेद नमक चीनी काला नमक डालेंगे अब हम लगबग आदा गिलास पानी डाल कर इसे अच्छे से पीस लेंगे इसको हमने अच्छे से ग्रैंड कर लिया है बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है आप इसका कलर देख सकते हो कितना प्यारा आया है अब हम इसे च्छानी से च्छांट लेंगे इससे पुदीने के पत्ते या कुछ और मोटी चीज रह गई हो तो वो भी बहा निकल जाएगी फ्लेवर तो आ ही चुका है तलजीरे को सर्फ करने के लिए अब हम इसमें आईस क्यूब्स डालेंगे आप इसे गार्णिश करने के लिए बुंदी डाल सकते हैं और नीम्बू की पतली स्लाइसी से डेकुरेट कर सकते हैं देखिए हमारा जलजीरा बन कर त्यार है तो देखा आपने जलजीरा बनाना कितना असान है मार्किट में तो मिलता ही है फोल के हिसाब से गर पर बना कर पीजिए चलिए अब हम बात करेंगे इस स्वादिश्ट और रिफ्रेशिंग ड्रिंग के फायदों के पारे में जिसे जान लेने के बाद आप इसे कभी-कभी नहीं हर रोज पी ना पसंद करेंगी पहला है ये ड्रिंग शरीर को डिटॉक्सिफाई करती है अनेमिया से बचाती है असिडिटे की समस्य से शुटकारा दिलाती है डिहाइडरेशन से बचाती है इम्मुनिटी पॉवर को भी बढ़ाती है कब्स और पेट की परिशानियों को दूर करती है लू से बचाती है इंस्टेंट एनर्जी देती है वेट लॉस करती है और इसे शरीर और दिमाग दोनों को ठंड़क मिलती है तो गाइस जैसे कि आपने देखा ये ड्रिंक स्वाद के साथ-साथ हमारी सेहत के लिए भी कितने फायदेमंद है उमीद है आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी तो और जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल इट हैल्दी के साथ जुड़े रहे थैंक्स पर वाचिंग इट हैल्दी एंस्टे हैल्दी